In the name of Allah the most merciful the most gracious. आठवीं जमात के बच्चों, आप अपनी English का पेज नंबर 92 निकालो बेटा। ये देखो पेज नंबर 92 बेटा, पेज नंबर 92 पे ये सबक दिया गया है। आज का हमारा ये सबक है। देखो colours of rainbow. कलर्स हो गया रंग, रेनबो हो गया दनक। दनक क्या चीज है बेटा, देखते हैं। बारिश बरसती है, बारिश बरसने के बाद जब बारिश थम जाती है, आप देखो कि ऊपर एक अलग से किस्म का, अजनबी किस्म का एक राकेट सा मालूम होता है हमें। उस राकेट में से डिफरेंट कलर्स की लाइट नीचे पड़ती है, सभी लोग उसी की तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं, देखते हैं कि ये क्या चीज़ है, उसी को दनक बोलते हैं। तो ये बेटा एक शॉर्ट स्टोरी है, तो अब हम ये पढ़ लेते हैं। The rain had just stopped, I was looking out of the window. कहता है कि बारिश थम चुकी थी, मैं खिड़की से बाहर देख रहा था। Occasionally a drop of water fell from the awning of the window. अचानक ही हाँ पानी का एक कतरा खिड़की से <clears throat> देख रहा था, ऊपर से नीचे गिरा, यानी कि लेंटल्स से नीचे गिरा, कंछड़ों से नीचे गिरा। The clouds had cleared and the sun had also come out. बादल यानी बादल जो थे वो क्लियर हो चुके थे, सूरज भी अब दिख रहा था। When the sun shines immediately after rainfall, कि जिस तरह से सूरज बारिश के बाद अचानक ही चमकता है। It looks very pleasant, ये बहुत दिलकश लगता है, अच्छा लगता है। I was watching the beauties of nature, मैं कुदरती खूबसूरती को देख रहा था। लॉस्ट इन थॉट, गहरे ख्यालों में था। Just outside the window were some chilli plants, हाँ ठीक ही खिड़की के नीचे थोड़े से दूर कुछ मिर्ची के पेड़ थे। किसके पेड़ थे? मिर्ची के प्लांट थे, मिर्ची के प्लांट्स थे। They had grown quite tall and were sporting red chillies. वो लंबे हो चुके थे और उनके साथ मिर्चियाँ लगी हुई थी, <clears throat> मिर्ची उनके साथ हाँ लगी हुई थी। Drops of water were dripping sliding down the plants, कि पानी के कतरे ऊपर से गिर रहे थे उस प्लांट के ऊपर, उन प्लांट्स के ऊपर और उन चिलीज के ऊपर, और वहाँ से अचानक ही फिसल के नीचे लग रहे थे। All my attention was centered on the raindrops, कि मूरी, मेरी पूरी की पूरी तवज्जो किस पे थी? पानी के उन कतरों पे। आज के लिए इतना ही बेटा, तो यहाँ से आगे इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। खुदा।